तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। मेरा नाम है अतुल शुक्ला और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए मध्य प्रदेश अतिथि शिक्षक भर्ती से संबंधित एक महत्वपूर्ण अपडेट निकल करके आ रही है। एक ऑफिशियल लेटर जारी किया गया है अतिथि शिक्षकों के लिए डीपीआई का नया आदेश जारी। अब क्या बताया गया है इस आदेश में, सारी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। इन अतिथि शिक्षकों के लिए खुशखबरी निकल करके आई है और इनकी अब ज्वाइनिंग होने वाली है, डायरेक्ट ज्वाइनिंग लेटर निकलने वाला है। तो कौन से ऐसे अतिथि शिक्षक हैं वो सारी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मध्य प्रदेश में होने वाली सभी भर्ती परीक्षाओं की जानकारी सही समय पर आप तक पहुंच सके। और ये ऐसे आदेश होते हैं जो आपको डीपीआई पर देखने को नहीं मिलेंगे, जो जीएफएमएस पोर्टल है उस पर आपको नहीं देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये जो आदेश होते हैं वो डायरेक्ट विभाग से विभाग के अंदर जाते हैं, ऑफिस से ऑफिस के अंदर पहुंचाए जाते हैं, ठीक है। लेकिन ये आदेश हंड्रेड परसेंट सत्य है और कई जगह से हमने इसको वेरीफाई किया है, उसके बाद में आपके पास हम लेकर के आ रहे हैं। तो चलिए बताते हैं इस आदेश में क्या लिखा गया है, ज्वाइनिंग को लेकर के क्या यहाँ पर बात कही गई है, आइए देख लेते हैं। अभी आप अगर जीएफएमएस पोर्टल पर जाएंगे तो अभी जीएफएमएस पोर्टल पर आपको ये आदेश नहीं देखने को मिलेगा। हो सकता है एक आध दो दिन में ये आदेश जीएफएमएस पोर्टल पर भी डल जाए, लेकिन अभी आपको वहां पर देखने को नहीं मिलेगा और यह ऑफिशियल आदेश है। उससे पहले आपको बता दें, अगर आप MPTET VARG-3 की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए CHAKSHU प्रकाशन लेकर के आया है VARG-3 संपूर्ण स्टडी गाइड। इसमें आपको देखने को मिलेंगे तीन हज़ार प्लस बहुविकल्पी प्रश्न, साथ ही साथ में चार सॉल्व पेपर। और मान लीजिए आपका कोई एक सब्जेक्ट गड़बड़ है, बाकी सारे सब्जेक्ट सही हैं, तो उस एक सब्जेक्ट की किताब भी आप मंगा सकते हैं, जैसे कि इंग्लिश, गणित, हिंदी, संस्कृत, पर्यावरण अध्ययन और बाल विकास। इनमें से सिंगल सब्जेक्ट की किताब भी आप मंगा सकते हैं और इनका कॉम्बो पैक भी आप मंगा सकते हैं। ये सारी किताबें Amazon और FLIPKART दोनों पर उपलब्ध हैं। आप नीचे दी गई लिंक पर क्लिक करके मंगा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Amazon और FLIPKART दोनों की लिंक दी गई है, लिंक पर क्लिक करके ये किताबें मंगा सकते हैं। ये दो से तीन दिन में ये किताबें आपके घर पर पहुँच जाएंगी। इस तरह से इन किताबों में इस तरह से प्रश्न दिए गए हैं, यहाँ पर पूरा आंसर की दी गई है और हर एक आंसर का डिटेल में सॉल्यूशन भी दिया गया है। तो किताबें अपने आप में बहुत अच्छी हैं, आप इन किताबों को मंगा सकते हैं। चलिए आदेश की ओर चलते हैं। अगर हम यहाँ पर आदेश की बात करें, पहले पूरा आदेश पढ़ लेते हैं, उसके बाद में आपको सारी चीज़ें इस आदेश की पॉइंट टू पॉइंट समझाते हैं। देखिए, लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश चौदह दस दो हज़ार चौबीस यानी कि चौदह अक्टूबर को यह जो है आदेश निकाला गया है, ठीक है। परसों यह आदेश शाम को निकाला गया था और कल ये हमारे पास में आदेश आ गया है। प्रति क्या है तो प्रति जिला शिक्षा अधिकारी समस्त जिले मध्य प्रदेश। पहले पूरा आदेश आपको पढ़ करके बता देते हैं, उसके बाद में हर एक बात के बारे में आपको डिटेल में समझाने वाले हैं। देखिए, विषय है पत्र क्रमांक अतिथि दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार तेरह दिनांक चार सात दो हज़ार उन्नीस की कंडिका तीन एक दो के विषय। दो हज़ार उन्नीस की कंडिका तीन एक दो में क्या कहा गया था, तो तीन एक दो में कहा गया था कि जो भी तीस परसेंट से कम रिजल्ट वाले अतिथि शिक्षक हैं उनको ज्वाइनिंग नहीं दी जाएगी। अब यहाँ पर क्या कह रहे हैं, संदर्भ देखिए, संचालनालय द्वारा जारी शिक्षक आमंत्रण व्यवस्था शैक्षिक वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस के संबंध में दो हज़ार चौबीस पच्चीस में जो अतिथि शिक्षकों को ज्वाइनिंग दी जा रही है उसके संबंध में यहाँ पर यह बात बताई जा रही है। विषय है पत्र क्रमांक दो हज़ार उन्नीस तेरह चार सात दो हज़ार उन्नीस तीन एक दो के विषय का संदर्भ आपको हमने बताई दिया। अब चलिए पूरा आदेश पढ़ लेते हैं। देखिए, आदेश में क्या कहा जा रहा है? आदेश क्रमांक अतिथि शिक्षक 2019-2013 दिनांक 4 सात 2019 की कंडिका तीन एक दो के निर्देश का पालन करते हुए अतिथि शिक्षक द्वारा गत वर्ष अध्यापन कराई गई शालाओं में दसवीं तथा बारहवीं दोनों कक्षाओं में किसी एक कक्षा का परिणाम का अवलोकन कर ज्वाइनिंग हेतु एक्सेप्ट यानी स्वीकार या फिर अन्य स्थिति में अतिथि शिक्षकों की उपस्थिति प्रस्ताव कारण सहित लिखकर पोर्टल पर स्वीकार या फिर निरस्त करें और पत्र क्रमांक चार सात दो हज़ार उन्नीस की कंडिका तीन एक दो का पालन अनिवार्य होगा। आयुक्त द्वारा अनुमोदित और यहाँ पर आपको साइन भी देखने को मिल रहे हैं। अपर संच अपर संचालक के साइन भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं और डेट भी चौदह दस दो हज़ार चौबीस यहाँ पर डली हुई है। अब देखिए इस पूरे आदेश का अर्थ क्या है, तो आपको पता है तीस परसेंट को लेकर के यहाँ पर डीपीआई ने एक आदेश जारी किया था कि जिन लोगों ने पिछले साल पढ़ाया है उन लोगों के अगर रिजल्ट तीस परसेंट से कम आए हैं, किसी भी कक्षा में तीस परसेंट से कम अगर रिजल्ट आए हैं तो उनको जो है डायरेक्ट ज्वाइनिंग नहीं दी जाएगी, यानी कि उनकी ज्वाइनिंग को निरस्त किया जाता है। यह आदेश डीपीआई के द्वारा निकाला गया था। अभी तक क्या होता था, अभी तक जितने भी अतिथि शिक्षक पहले पढ़ा चुके हैं उनकी डायरेक्ट यहाँ पर अगले अगले वर्ष भी डायरेक्ट ज्वाइनिंग हो जाती थी। अगर वो ज्वाइनिंग लेना चाहते थे तो हाईकोर्ट का ये निर्देश था कि इनको भाई डायरेक्ट ज्वाइनिंग दे दीजिए। लेकिन इस बार यह आदेश निकाला गया था कि तीस परसेंट से कम रिजल्ट है तो इनको ज्वाइनिंग नहीं दी जाएगी और ये आप कहीं भी अतिथि शिक्षक के रूप में नहीं पढ़ा सकते हैं। उसी के बारे में यहाँ पर लगातार विरोध हो रहा था, तो विरोध करने के बाद में यहाँ पर यह रिजल्ट मतलब यह आदेश जारी किया जिसमें यह कहा गया है कि अगर कोई अतिथि शिक्षक मान लीजिए वर्ग एक का है तो दसवीं और बारहवीं के बारे में ही यहाँ पर सोचा जाएगा, इसी पर विचार किया जाएगा, यानी केवल बोर्ड कक्षाओं के रिजल्ट पर ही यहाँ पर ध्यान दिया जाएगा। ठीक है, यानी कि नौवीं और ग्यारहवीं में अगर उसका तीस परसेंट से कम रिजल्ट है तो कोई दिक्कत नहीं है, उसको जो है बाहर नहीं किया जाएगा। और अगर दसवीं और बारहवीं में भी एक कक्षा में तीस परसेंट से अच्छा रिजल्ट है, एक कक्षा में तीस परसेंट से कम रिजल्ट है तो भी चलेगा। दोनों में जो है यहाँ पर नहीं होना चाहिए तीस परसेंट से कम रिजल्ट। अगर एक में कम रिजल्ट है तो भी वो आगे बढ़ा सकता है। अब ऐसे सभी शिक्षकों के डायरेक्ट ज्वाइनिंग लेटर निकल जाएंगे उसी स्कूल में जहाँ पर वो पहले पढ़ा रहे थे और जहाँ पर अभी भर्ती खाली है, जहाँ पर अभी वैकेंसी है, सीट खाली है, वहाँ पर उनको अब डायरेक्ट ज्वाइनिंग मिल जाएगी। अब इसमें नुकसान किसको है, तो इसमें नुकसान उन लोगों को है जो मान लीजिए कक्षा आठ, नौ और दस इन तीन क्लास को पढ़ा रहे थे, तो आठ नौ वाला तो इनका जोड़ा नहीं जाएगा, लेकिन कक्षा दस को इनका जोड़ा जाएगा। ठीक है, ये दसवीं बारहवीं के लिए ही निकाला गया है, तो कक्षा दस का जोड़ा जाएगा। अब ऐसे शिक्षक जो मान लीजिए ग्यारह और बारह इन दो क्लास को पढ़ा रहे थे वर्ग एक के जो शिक्षक हैं, तो ऐसे में केवल बारहवीं वाला जोड़ा जाएगा, ग्यारहवीं वाला इनका नहीं जोड़ा जाएगा। ठीक है, अभी जो लोग दसवीं और बारहवीं दोनों पढ़ा रहे हैं तो उनके लिए तो प्रॉफिट वाली बात है कि मान लीजिए एक में अगर रिजल्ट कम आया है और एक में सही आया है तो एक के बेस पर उनको आगे ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। लेकिन जो लोग केवल एक कक्षा दस या कक्षा बारह में पढ़ा रहे हैं उनके एक ही एक ही जो है कक्षा का रिजल्ट चेक किया जाएगा, या तो दसवीं का या फिर बारहवीं का, तो उनके लिए थोड़ा सा घाटा है। बाकी जो लोग दसवीं बारहवीं दोनों पढ़ा रहे हैं उनके लिए सही है। ठीक है, तो अब यहाँ पर इन लोगों के ज्वाइनिंग लेटर डायरेक्ट निकलने वाले हैं। जितने भी ऐसे लोग हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। अगर आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, आपकी जो है प्रॉब्लम का यहाँ पर सॉल्यूशन बता दिया जाएगा। तो ये बिल्कुल रियल है, कोई इसमें फेक नहीं है। आपको आ, अगले दो या तीन घंटे में डीपीआई के आ, उस पर आ, जो आपका जीएफएमएस पोर्टल है उस पर भी आपको यह आदेश देखने को मिल जाएगा, ठीक है। बाकी भाई वर्ग तीन की तैयारी कर लो, बार बार वाला ये टेंशन खत्म हो जाएगी। हर साल जो है अतिथि शिक्षक के लिए हर साल अप्लाई करो, हर साल ज्वाइनिंग के लिए परेशान हो, ये ये तो हर साल अब चलता रहेगा। जब से ऑनलाइन प्रक्रिया हो गई तो ये अब चलता रहेगा, ठीक है ना। अभी तक आपको पता है नए अतिथि शिक्षकों की शाला आवंटन का एक मतलब शुरू किया गया था, शाला आवंटित कर दी गई थी, लेकिन फिर उनको हटा लिया गया। चॉइस फिलिंग लॉक करवा ली पर आप दे नहीं रहे हैं, ठीक है ना। और बोला गया था कि भाई हम जो है पंद्रह सोलह तक आपका जो है क्लियर कर देंगे, तो चौदह भी निकल गई, पंद्रह भी निकल गई, आज सोलह तारीख है, आज तक अभी तक कोई भी यहाँ पर शाला आवंटित नहीं की गई है नए अतिथि शिक्षकों को। तो ये परेशानी का सबब ही बना हुआ है। अठारह तारीख तक इंतजार कर सकते हैं, अठारह तारीख के बाद में उम्मीद छोड़ दीजिए, ठीक है ना। अब देखते हैं आगे क्या होता है, जैसा जो भी होगा हम आपको तुरंत बताएंगे, जैसे भी अपडेट निकल करके आएगी। उससे पहले आपको बता दें, आपके लिए वर्ग तीन हमने फ्री क्लासेस शुरू कर दी हैं वर्ग तीन के लिए, ठीक है। सामान्य गणित की डाल दी है, पीवाईक्यू सीरीज हमने शुरू की है, जिसमें प्रीवियस ईयर में जितने भी पेपर पेपरों में प्रश्न आए हैं, जैसे कि आपका MPTET VARG-3 के प्रीवियस ईयर के पेपर, MPTET VARG-2 के प्रीवियस ईयर के जो भी क्वेश्चन है लेटेस्ट 2022 2023 के, उन सभी क्वेश्चन को हम यहाँ पर कवर करा रहे हैं इस सीरीज के अंतर्गत। अगर आप केवल यही क्वेश्चन कर लेते हैं तो भी आप आराम से क्वालिफाई कर जाएंगे। हर सब्जेक्ट का हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लेकर के आ रहे हैं और डिटेल में आपको समझा रहे हैं, जैसे पर्यावरण अध्ययन, ईवीएस, सीडीपी, मैथ, सबके हम क्वेश्चन लेकर के आ रहे हैं पीवाईक्यू, ठीक है। अगर आप इनको भी कर लेते हैं तो आप आराम से इस एग्जाम को क्वालिफाई कर जाएंगे। और लगभग बीस हज़ार के आसपास पदों पर जो है ये भर्ती आपकी निकलने वाली है। चयन परीक्षा जो है आपकी बीस हज़ार के आसपास पदों पर वर्ग तीन की होने वाली है, इसलिए तैयारियां अभी से बेहतरीन ढंग से शुरू कर दीजिए, ठीक है। दस तारीख से आपका एग्जाम है, दस तारीख तक आपके सारे पीवाईक्यू यहाँ पर हम करवा देंगे इस सीरीज के अंतर्गत। आप आराम से पढ़ करके जाइए और आराम से आप क्वालिफाई कर जाएंगे। चलिए, कोई नई अपडेट मिलती है तुरंत आपको सूचित करेंगे। नीचे Telegram चैनल की लिंक दी गई है Success Junction Live के नाम से, वहाँ पर फ्री में स्टडी मटेरियल हम आपके लिए प्रोवाइड कराते हैं। आप उस Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी नई अपडेट के साथ में, और थोड़ी देर में आपकी क्लास आने वाली है जिसमें हम गणित पैडागॉजी के टॉप हंड्रेड प्रश्नों को कराने वाले हैं। अभी थोड़ी देर में वो क्लास डल जाएगी, ठीक है। नमस्कार, धन्यवाद।